हेलो एवरीवन, कैसे हैं मेरे सारे प्यारे बच्चे। Welcome to the Doubtnut. स्वागत है आप सभी का आपकी साइंस की क्लास में। मैं हूं आपकी टीचर हिमानी एंड हमने लास्ट क्लास में करा था gravitation स्टार्ट। gravitation में हमने स्टार्ट किया था with universal law of gravitation, जिसमें हमने फोर्स की डेफिनेशन पढ़ी थी कि universal law of gravitation state क्या करता है, which is F is equals to G M M by R square. यही किया था ना, क्या किया था? F is equals to G M one M two by R square. इसमें मैंने ये बताया था कि आपको कोई भी यूनिवर्स में दो बॉडीज हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं। जैसे कि ये दोनों चीजें जो मेरे हाथ में एक पॉइंटर और एक पेन, ये दोनों चीजें अपने आप, ये दोनों चीजें एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं। किससे? gravitation force से। हर एक बॉडी इस यूनिवर्स में, नॉट ओनली ऑन अर्थ, सिर्फ पूरे के पूरे प्लैनेट सिस्टम में सभी चीजें एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं। बट कुछ जो बॉडीज होती है वो एक्सेलरेट करती हैं और कुछ नहीं करती हैं। जैसे हमने अर्थ और एप्पल का एग्जाम्पल लिया था, अर्थ और एप्पल का एग्जाम्पल लिया था ना कि एप्पल एक्सेलरेट करेगा क्योंकि इसका मास बहुत कम है, सेकेंड लॉ से। कौन से? सेकेंड लॉ से। थर्ड लॉ ने स्टेट किया था every action has a equal and opposite reaction, third law of Newton ने, जिसकी वजह से हमें पता चला था अगर एप्पल भी अर्थ पे उतना ही फोर्स लगा रहा है एंड अर्थ भी एप्पल पे उतना ही फोर्स लगा रही है। लेकिन हमने ये रीजन किस लॉ की वजह से देखा कि एप्पल तो अर्थ की तरफ मूव करेगा, लेकिन अर्थ क्यों नहीं एप्पल की तरफ मूव करती? क्योंकि सेकंड लॉ ऑफ मोशन जो होता है, force is equal to mass into acceleration, उसके थ्रू हमें ये चीज पता चली थी कि मास ऑफ अर्थ बहुत ज्यादा है एंड दोनों में फोर्स सेम है, तो एक्सेलरेशन जिसका मास कम होगा उसका ज्यादा होगा। ठीक है, ये बात बहुत अच्छे से सब बच्चों को कल क्लियर हो गई थी, कुछ एग्जाम्पल्स भी करे थे। तो बच्चे आज हम एक न्यू टॉपिक करने वाले हैं, उसका नाम है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। उससे पहले let me introduce you to myself. मेरा नाम है हिमानी एंड मैं हूं आपकी physics की मेंटोर। तो आइए चलिए शुरू करते हैं हम आज आप आज का अपना फन लर्निंग सेशन। ठीक है बच्चों, आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। इस चीज को एक एक करके समझते हैं, बहुत बड़ा नाम हो गया एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या है? हमने पढ़ा है एक्सेलरेशन बहुत सिंपल सी टर्म है। क्या टर्म है एक्सेलरेशन? एक्सेलरेशन क्या डिफाइन करती है? हाँ जी, एक्सेलरेशन होता है हमारे पास, एक्सेलरेशन ये होती है वेलोसिटी अपॉन टाइम।
ये सिंपल सी डेफिनेशन थी हमारे पास। फिर ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या चीज है, ये हमने पढ़ा था। जब भी हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट पे अगर हम फोर्स लगा देते हैं, हमने क्या करा, किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट पे, ये बॉल है, ये मूव कर रही है, अगर मेरे को इसकी डायरेक्शन चेंज करनी है या मुझे इसकी स्पीड चेंज करनी है या मुझे इसकी वेलोसिटी चेंज करनी है, मैं ये कह दूं तो अगर मेरे को इसकी वेलोसिटी चेंज करनी होगी तो मुझे इसकी एक्सेलरेशन लाना होगा इसके अंदर। Change in velocity with time को ही तो एक्सेलरेशन बोलते हैं। वो किसी ना किसी फोर्स की वजह से हो रही थी, लेकिन यहाँ पे जो एक्सेलरेशन स्पेशली हमारे gravitation force की वजह से हो रहा है, किसकी वजह से? gravitation force की वजह से हो रहा है। किसकी? gravitation force की वजह से जो हमारे पास एक्सेलरेशन आ रहा है उसे हमने बोल दिया है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ये बात क्लियर है? किसको बोला है मैम हमने? आप किसको बोला है हमने? हमने बोला है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब ग्रेविटी की वजह से किसी भी बॉडी में कोई एक्सेलरेशन आ रहा है। इज द एक्सेलरेशन क्या है वो? एक सिंपल एक्सेलरेशन है gained by an object due to gravitational force. किसकी वजह से? ये जो gravitational force की वजह से हमारी बॉडी में एक्सेलरेशन आया है उसको हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोल दिया है। ठीक है, उसको पहले हम एक्सेलरेशन को किससे डिनोट करते थे? सिंपल स्मॉल ए से डिनोट कर देते थे। यहां पर हमने सिंपल स्मॉल जी से इस एक्सेलरेशन को डिनोट किया है। ठीक है, simple small g, small g से हमने इसको डिनोट किया है। एक जी हमने कल भी, कल भी किया था क्लास में, कौन सा जी था वो? वो था कैपिटल जी। इसमें और इसमें क्या फर्क है आगे देखते हैं, करेंगे हम ये फर्क भी समझेंगे ताकि हमारे पास ये चीज क्लियर हो जाए कि ये जी और जी में क्या फर्क है। ये दोनों ही जी हैं। वो कैपिटल जी है जिसकी जिसको मैंने बताया था यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, इसकी वैल्यू भी बताई थी six point six seven into ten to the power minus eleven. ठीक है, इसकी वैल्यू क्या है फिर इसकी वैल्यू भी देख लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चीज, इसकी एसआई यूनिट क्या है? अब एक्सेलरेशन की, चाहे वो acceleration due to any force हो, इस एक्सेलरेशन की क्या थी यूनिट? मीटर पर सेकंड थी ना, मीटर पर सेकंड स्क्वायर थी, सॉरी, है ना। अब ये बताओ, चाहे ये फोर्स ये वाला है, चाहे ये फोर्स कोई और फोर्स है, लेकिन एक्सेलरेशन की यूनिट तो वही रहेगी। तो क्या हो जाएगी एक्सेलरेशन की यूनिट? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
ठीक है। एंड ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, हाँ बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन भी तो हमारे पास वेक्टर क्वांटिटी है। मतलब इसको डायरेक्शन भी डिफाइन करने के लिए हमें डायरेक्शन भी डिफाइन करनी पड़ेगी और हमें मैग्नीट्यूड भी डिफाइन करना पड़ेगा। क्लियर है ये बात? अब डायरेक्शन क्या होती है इसकी? अब बच्चे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, हम अगर कभी भी ग्रेविटी के फोर्स की बात करते हैं तो हम एक सिंपल सी बात करते हैं कि कोई भी चीज अर्थ की तरफ आ रही है, उसके ड्यू टू उसकी तरफ जो हमारे पास जो एक्सेलरेशन लग रहा है। मतलब अगर मैं इस बॉल को ऊपर से नीचे फेंकूंगी तो ये बॉल हमेशा, एक बार मैंने ऊपर फेंकी मान लो ये बॉल, तो ये हमेशा नीचे ही आएगी ना। ये टेंडेंसी हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की पता है कि अगर हम किसी भी चीज को ऊपर फेंकेंगे तो वो अर्थ की टुवर्ड्स ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि gravitational force की वजह से आएगा। और वही जो वो बॉल ऊपर से नीचे आ रही है, जो उसकी चेंज इन वेलोसिटी हो रही है, जो अर्थ उस पर अट्रैक्शन लगा रहा है, उसी की वजह से जो उसमें एक्सेलरेशन आया है उसी को हमने जी बोला है, उसी को हमने जी बोला है। तो हमेशा अगर हमें उसकी डायरेक्शन डिफाइन करनी होगी तो हम क्या बोलेंगे? टुवर्ड्स द अर्थ होगी। क्या होगी डायरेक्शन? टुवर्ड्स द अर्थ। ठीक है, ये बात सिंपल सी बात ये बोली। चलो मैं रिपीट कर देती हूँ, हो सकता है कुछ बच्चों को ऐसा लगाओ अरे मैम कहाँ से कहाँ पता नहीं क्या क्या बोल गई। ठीक है, हमने कहा, मैंने कहा कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या है, gravitational force किसी भी बॉडी पे एक्ट कर रहा है। कैसे? मैंने बोला ये एक हमारे पास बॉल है, इसको हमने ऊपर फेंका, ऊपर फेंका, फिर ये नीचे आएगी। जब ये बॉल नीचे आ रही है, हमारे अर्थ की टुवर्ड्स आ रही है, तो मुझे ये बताओ इसके अंदर कितना क्या, क्या, जो कौन सा फोर्स है जो इसको नीचे ला रहा है? gravitational force है जो इसको नीचे ला रहा है। उस फोर्स की वजह से कोई ना कोई इसकी चेंज इन वेलोसिटी होगा, उसको एक्सेलरेशन बोला है। जिस फोर्स की वजह से इसके अंदर एक्सेलरेशन आएगी, उसी एक्सेलरेशन को हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोला है, जिसे हमने जी से डिनोट किया है। अब हमारे पास यहाँ पर पॉइंट ये आता है कि हम इसकी डायरेक्शन क्या बोले। इसकी डायरेक्शन, क्योंकि सारी चीजें टुवर्ड्स अर्थ ही आ रही हैं, तो हमने इसकी डायरेक्शन भी क्या बोल दी, इसकी डायरेक्शन भी क्या कर दी, टुवर्ड्स अर्थ कर दी। क्लियर? ये सारे पॉइंट्स क्लियर है? It is denoted by small g and इसकी एसआई यूनिट है मीटर पर सेकंड। क्लियर? आगे बढ़े, ठीक है। अब इसकी थोड़ा सा इसका एक्सप्रेशन देख लेते हैं कि आखिर ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है क्या। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये अर्थ है, ये हमारे पास अर्थ है जिसकी रेडियस है आर।
यहां पर हमारे पास एक बॉल पड़ी है, अर्थ का मास है m, बॉल का मास है स्मॉल m, ठीक है। अब मैंने कल आपको एक एग्जाम्पल भी कराया था जिसमें मैंने फोर्स निकाला था इन दोनों के बीच में। कितना होगा फोर्स? फोर्स अगर मैं लिखना चाहूं इसके लिए तो इसका फोर्स होगा, force F is equals to G small m capital M by, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना होगा? इन दोनों के बीच में वही आर डिस्टेंस होगा, क्योंकि जो ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस ले तो बॉल के सेंटर से लेके जो ये इतना डिस्टेंस, जो ये इतना डिस्टेंस, कौन सा डिस्टेंस, जो ये इतना डिस्टेंस रह गया जो हम छोड़ रहे हैं, ये तो अर्थ की रेडियस के कंपैरिजन में बहुत ही नेग्लिजिबल है। अर्थ की रेडियस होती है टेन टू द पावर सिक्स की रेंज की, और बॉल क्या होगी पॉइंट जीरो जीरो वन मीटर कुछ की, इसकी रेडियस कितनी होगी पॉइंट जीरो जीरो वन। तो हम इन दोनों के कंपैरिजन में ये डिस्टेंस तो नेग्लेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो हमने इन दोनों के बीच में कल भी यही लिया था कि डिस्टेंस मैंने जितना रेडियस ऑफ अर्थ है वही मान लिया, दैट इज आर स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया हमारे पास फोर्स। मैं फोर्स को इस तरीके से लिख लेती हूँ, F is equals to G M by R square, और ये स्मॉल एम मैंने साइड में लिख लिया, ठीक है। अब अगर मैं इसको इस तरीके से देखूं इस चीज को कि ये अर्थ का सरफेस है, ये क्या है हमारे पास, अर्थ है। अब ये बॉडी यहां पर पड़ी है, पड़ी है, इसके ऊपर कुछ ना कुछ डाउनवर्ड फोर्स लगेगा जिसको हम मास इनटू एक्सेलरेशन बोलते थे, या फिर ये बॉडी इतनी हाइट से नीचे आ रही है तो इसका अगर हम फोर्स लिखना चाहें तो मास इनटू एक्सेलरेशन लिखेंगे। अभी मैंने आपको लास्ट स्लाइड में बताया जो ये एक्सेलरेशन है, जब ग्रेविटी की वजह से अगर हम कोई चीज लिखेंगे तो ग्रेविटी की वजह से ये एक्सेलरेशन को हम जी डिनोट कर रहे हैं। तो इधर मैं फोर्स को मास इनटू जी लिख सकती हूँ। बस मैंने एक्सेलरेशन, नॉर्मल एक्सेलरेशन ए की जगह एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कर दिया। सिंपल सी बात है। क्यों कर दिया? क्योंकि यहाँ पर फोर्स, gravitational force एक्ट कर रहा है, क्योंकि बॉडी पड़ी हुई है जमीन पे या बॉडी ऊपर से नीचे आ रही है। इसका मतलब है यहाँ पर मैं ये लिख सकती हूँ, ए की जगह जी को तो पुट कर सकती हूँ। तो अब ये बताओ, यही बॉल वो है, यही बॉल ये है, ये दोनों फोर्स इक्वल है या नहीं है? होंगे वन एंड टू, ये दोनों फोर्स इक्वल हैं। मतलब मैं इधर एफ की जगह अगर स्मॉल एम जी रख दूं और G M by R square रख दूं, और एक स्मॉल एम रह गया, ये एम से एम कट गया, तो हमारे पास हमारी स्मॉल जी की वैल्यू आ गई capital G capital M by R square. अब इसमें कैपिटल जी की वैल्यू हमें पता है, कैपिटल जी की वैल्यू हमें पता है क्या है, 6.67 into ten to the power minus eleven newton metre square, newton metre square पर केजी स्क्वायर। ठीक है, हमारे पास कैपिटल एम क्या है, मास ऑफ अर्थ, और आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ। मतलब अगर मैं इसमें तीनों चारों चीजें देखूँ जो इसके फॉर्मूला में है, G M by R square, तो मैं ये कह सकती हूँ कि अगर मैं अर्थ पर ही हूं, मैं कहीं बाहर किसी प्लेनेट पे नहीं जा रही हूं, तो मेरे पास मास भी कांस्टेंट होगा, रेडियस ऑफ अर्थ भी कांस्टेंट होगी, और जी तो हमारे पास यूनिवर्सल कांस्टेंट है ही। यूनिवर्सल कांस्टेंट का मतलब होता है बेटा, जो अगर आप यूनिवर्स में कहीं भी चले जाओ ऑलवेज कांस्टेंट, किसी भी प्लेनेट पे चले जाओ, किसी भी वर्ल्ड में चले जाओ, ये वैल्यू आपकी यही रहेगी। क्या रहेगी? 6.6 into ten to the power minus eleven newton metre square by K G square. ये वैल्यू हमेशा फिक्स रहेगी। मतलब अगर मैं अर्थ पे हूं तो जी की वैल्यू मेरी हमेशा सेम रहेगी। ठीक है, मेरी अर्थ की वैल्यू, जी की वैल्यू अर्थ पे हमेशा सेम रहेगी। एक और कंडीशन है कि ये आर भी चेंज नहीं होना चाहिए और मास ऑफ द अर्थ तो वैसे भी नहीं चेंज हो सकता। ये आर किस केस में चेंज होगा? जब आप अर्थ से बहुत दूर चले जाओ, क्योंकि अगर आप अर्थ से थोड़ी बहुत ऊपर भी जा रहे हो, जैसे मान लो कि तुम ऐसे, ऐसे हॉट एयर बलून में ऊपर घूमते रहते हो, उस केस में आपका डिस्टेंस अर्थ की रेडियस के डिस्टेंस के मुकाबले कुछ नहीं होता, उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं उस केस में कह रही हूं जब आपका डिस्टेंस बहुत ज्यादा हो जाएगा, अर्थ से बहुत ज्यादा ऊपर चले जाओगे कि आप जो है अपने डिस्टेंस को आर के मुकाबले नेग्लेक्ट नहीं कर पाओगे, तो फिर ये जी की वैल्यू चेंज हो जाएगी। लेकिन अगर अर्थ पे ही है या अर्थ के आसपास ही है तो ये वाली वैल्यू हमेशा कांस्टेंट रहेगी। तो मतलब मैं इस जी की वैल्यू निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ इस जी की वैल्यू। इस जी की वैल्यू निकालने के लिए मुझे बस ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू पुट करनी है जो ये है, मुझे मास ऑफ द अर्थ की वैल्यू पुट करनी है, मुझे रेडियस ऑफ द अर्थ की वैल्यू पुट करनी है, जो यहाँ पे मैंने डी से डिनोट कर दी, लास्ट स्लाइड में मैंने आर से डिनोट करी थी। चलो फिर पुट करते हैं। ये होगा 6.673 into ten to the power minus eleven. Mass कितना है अर्थ का? Six into ten to the power twenty four K G.
और रेडियस कितनी है मीटर में, 6.4 into ten to the power six metre whole square. अब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास जी की वैल्यू 9.8 मीटर स्क्वायर आ जाएगी। बहुत बार सुनी होगी ये वैल्यू, 9, जो जी की वैल्यू है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ गई। और ये क्या है वैल्यू, अर्थ पे सेम रहेगी। या तो आप अर्थ के अंदर मत चले जाना, मतलब कि रेडियस तो तभी चेंज हो सकती है, या तो तुम अर्थ के अंदर चले जाओ या अर्थ से बहुत ऊपर चले जाओ, उस केस में तो तुम्हारी ये जी की वैल्यू चेंज हो जाएगी, अदरवाइज आपकी ये जी की वैल्यू नहीं होगी चेंज, ठीक है। और इस जी को हम कभी-कभी इसको ग्रेविटी भी बोल देते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जगह सिर्फ ग्रेविटी भी बोल देते हैं इसको, ठीक है। ये बात क्लियर है, आंसर आ गया, डेरिवेशन देख लिया हमने लास्ट स्लाइड में, हमने ये पूरा डेरिवेशन देख लिया कि इसकी ये वैल्यू होती है G M by R square. और अगर वैल्यू निकाल, ये तो इससे तो आप किसी भी प्लेनेट पे भी निकाल सकते हो, मतलब mass of that planet, radius of that planet, G तो हमेशा ही कांस्टेंट है, किसी भी प्लेनेट का आप जी निकाल सकते हो। और अर्थ का आपको मास और रेडियस पता है तो आपने जी की वैल्यू निकाल दी 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, ठीक है। अब देखो इस पे, अ, इससे पहले हमारे पास रिपब्लिक डे सेल के लिए बहुत अच्छा ऑफर है, आप लोग हमारे कोर्सेज खरीद सकते हैं। कोई भी कोर्स खरीदेंगे तो आपको 30% ऑफ मिलेगा। ये आपका रिप-, रिपब्लिक डे स्पेशल का ऑफर है और ये सिर्फ कुछ ही दिन के लिए वैलिड है, तो आपको, अ, जल्दी से हरी करना पड़ेगा। द-, मेरे को लगता है 3 दिन के लिए ऑफर वैलिड है, तो जल्दी से आप किसी भी कोर्स को खरीद सकते हो 30% डिस्काउंट पे, मतलब बहुत ही बढ़िया डिस्काउंट है। और आपको कोड क्या यूज करना है, कोड यूज करना है रिपब्लिक, ठीक है बच्चों, ठीक है। हाँ, आई होप ये, ये तो बहुत ही बड़ा धमाके वाला ऑफर है, तो आपको मुझे लगता है कि ये तो बिल्कुल सही टाइम है, अगर आपको किसी भी कोर्स में इनरोल करने का कोई भी मौका चाहिए नहीं छोड़ना चाहिए, ये जल्दी से आपको खरीद लेना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक, हाँ। अब ये फ्री फॉल क्या होता है, क्या होता है ये फ्री फॉल? उससे पहले आपने ये 9.8 मीटर स्क्वायर का एक मीम तो बहुत ही सुना होगा। क्या था 9.8 मीटर स्क्वायर का मीम? वैसे नॉर्मली आपके लिए ग्रेविटी तो 9.8 मीटर पर सेकंड होती है, लेकिन जब आप सर्दियों में अपने बेड पे होते हो तो ये ग्रेविटी 9999.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाती है। ये तो जस्ट एक जोक की बात है, ये सारे ग्रेविटी के मीम्स हैं, मुझे बड़े बढ़िया ही लगते हैं। ये मैं ऐड करना भूल गई शायद आपकी स्लाइड में, लेकिन ये तो बहुत ही बढ़िया मीम था। चलो कल दिखाते हैं, ठीक है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। What is free fall?
कुछ नहीं है, फ्री फॉल एक सिंपल सी टर्म है जिसको हमने नाम दे दिया है किसको, जो भी चीज अंडर द ग्रेविटी मूव कर रही होगी वो फ्री फॉल होगी, खत्म बात। Object fall only because of gravitational force, सिर्फ उस पे gravitational force एक्ट कर रहा है, वो फ्री फॉल है। इस पेन को अगर मैं यहाँ से नीचे गिरा दूं, यहाँ से नीचे गिरा दूं तो ये ग्रेविटी के अंडर फॉल करेगा, तो ये भी फ्री फॉल में आ जाएगा, ठीक है। बस उसी को हमने एक टर्म दे दिया है फ्री फॉल, मतलब फ्रीली फॉल कर रहा है gravitational force के अंडर। किस एक्सेलरेशन से? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। देख लो अब क्या है कि हमारे पास जो है object falling only because of gravitational force, और उसमें हमने स्मॉल जी को अभी इस तरीके से डिराइव किया है G M by R square, जिसमें जी क्या है हमारे पास, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, एम क्या है, मास ऑफ अर्थ, अगर हम अर्थ पे हैं तो, और रेडियस ऑफ अर्थ। ये क्लियर है ये बात, ठीक है। उसके बाद जी की वैल्यू हमने निकाली 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। सभी क्वेश्चन में नहीं दिया हो तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यूज करना है, अगर ओ, सॉरी दिया हो तो 10 भी कर सकते, और अगर दिया हो तो कभी-कभी वो आपको क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए ये भी बोल देता है कि जी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ले लो, ठीक है। Not dependent of the object mass, ये चीज इंपॉर्टेंट है। हमने ये फॉर्मूला देखा, जी किस किस वैल्यू पे है, जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, अ, ये तो कांस्टेंट ही है, एम, मास ऑफ अर्थ या मास ऑफ प्लैनेट, और किस पे है, inversely proportional to radius of earth. सिर्फ इन दो चीजों पे डिपेंड कर रहा है हमारा क्या, gravitational, uh, sorry acceleration due to gravity. मतलब अगर कोई भी कितने भी ऑब्जेक्ट को मैं ऊपर से नीचे गिराऊं, चाहे हम एक रुई को गिराऊं, चाहे मैं किसी लोहे को गिराऊं, वो सेम ही एक्सेलरेशन से नीचे आएँगे जो हमारे पास 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, उसके मास पे डिपेंड नहीं करेगा। स्मॉल एम नहीं है ना इसमें, स्मॉल एम क्या था, ऑब्जेक्ट का मास, मतलब कि ये जो जी है it is not depending on objects mass. मतलब अगर मैं एक, अ, क्या कहते हैं, कुछ भी, कोई भी दो ऑब्जेक्ट ले लूं, मान लो मैंने एक पेपर लिया और एक स्टोन लिया, क्या क्या लिया मैंने, एक पेपर लिया और एक स्टोन लिया, तो दोनों ही क्योंकि मास पे डिपेंड नहीं कर रहे, सिर्फ अर्थ के पैरामीटर पे डिपेंड कर रहे हैं, that is mass and radius of earth, वो तो दोनों के लिए ही कांस्टेंट है, तो ये दोनों सेम ही स्पीड से नीचे आने चाहिए, आने चाहिए ना, ये दोनों सेम स्पीड से नीचे आने चाहिए। लेकिन कभी आपने पत्थर और पेपर को एक साथ नीचे गिरा के देखा है? ये पत्थर है, ये पेपर, इन दोनों को एक साथ नीचे गिरा के देखो, क्या वो कभी सेम टाइम पे नीचे आते हैं? नहीं, पेपर हमेशा ऐसे झूलते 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 बहुत देर बाद नीचे आ जाता है, और जबकि पत्थर उसको एक ही बारी में नीचे फेंको तो वो ऊपर से नीचे चला जाता है। ऐसा फिर क्यों है जब हमारा जी डिपेंड ही नहीं कर रहा मास ऑफ ऑब्जेक्ट पे, एम ऑफ ऑब्जेक्ट पे, तो फिर ये ऐसा क्यों है कि जो पेपर है वो लेट आता है और पत्थर जल्दी आ जाता है? Why didn't the stone and paper fall to the ground at the same time? ये क्यों, ये रीजन, इसके पीछे क्या रीजन है? इसके पीछे एक बहुत सिंपल सा रीजन है, जो हमारे पास जो एयर रेजिस्टेंस होती है, हमारे पास एयर रेजिस्टेंस, या मैं उसको फ्रिक्शन भी बोल देती हूँ, फ्रिक्शन भी बोल देते हैं, या फिर एयर रेजिस्टेंस, ठीक है। इन दोनों की वजह से जो पेपर पे है ऊपर की तरफ बहुत ज्यादा लगता है, इसकी तरफ कम लगता है। इसीलिए जो, जो एयर, जो मतलब एयर रेजिस्टेंस है वो ऊपर की तरफ लगेगा, ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है तो रेजिस्टेंस तो हमेशा ऊपर की तरफ लगता है ना, रेजिस्टेंस तो हर चीज में रुकाव है या फ्रिक्शन तो रुकावट है उस चीज के लिए, तो ये चीजें ऊपर की तरफ लगेंगी तो जो स्टोन के लिए है वो कम रेजिस्टेंस लगेगा, वो कम अपोज करेगा स्टोन को नीचे आने के लिए, जबकि पेपर को बहुत ज्यादा करेगा। क्या करेगा पेपर को? पेपर को बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा अपोज करेगा, मोर अपोज, मोर अपोजिशन, और यहाँ पे लेस अपोजिशन। ठीक है, ये बात क्लियर है। अब अगर मैं इन दोनों चीजों को वैक्यूम में डाल दूं जहां कोई एयर नहीं है, मतलब एयर नहीं है तो नो एयर रेजिस्टेंस और फ्रिक्शन, तो क्या ये दोनों चीजें नीचे सेम टाइम पे आएंगी? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, क्या ये दोनों चीजें सेम टाइम पे फिर नीचे आएंगी? हाँ बिल्कुल, ये दोनों चीजें बिल्कुल सेम टाइम पे नीचे आएंगी क्योंकि कोई एयर रेजिस्टेंस नहीं होगा और जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जी 9.8 मीटर पर सेकेंड इतना ही एक्ट करेगा बिल्कुल सेम दोनों पे, क्योंकि कोई रेजिस्टेंस है ही नहीं। ठीक है, क्लियर है ये बात। नेक्स्ट चीज, अच्छा, नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन, ध्यान से देखो। Find acceleration due to gravity of a planet of mass half as that of earth and radius twice as that of earth. ठीक है, क्या कह रहा है ये, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालना है, स्मॉल जी निकालना है किसी और प्लेनेट की, किसी और प्लेनेट की जिसका मास तो हाफ है अर्थ से, लेकिन रेडियस डबल है, रेडियस डबल है। तो सबसे पहले acceleration due to gravity on earth लिख लेते हैं। ये क्या है, ऑन अर्थ। ये कितना होता है, फॉर्मूला पता है, G M by R square. M क्या है, मास ऑफ अर्थ, और आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ। ठीक है, अब हम लिखते हैं acceleration due to gravity of another planet, of the planet लिख रही हूं मैं सिर्फ, ऑफ द प्लैनेट, जिसे मैं जी डैश से डिनोट कर रही हूं। वो उसने बोला है, अब देखो फॉर्मूला यही यूज होगा, फॉर्मूला यही यूज होगा क्योंकि फॉर्मूला तो यही है, लेकिन मास और रेडियस उस वाले प्लैनेट का यूज होगा जिसका ये क्वेश्चन में बात कर रही है। तो जी तो हर जगह कांस्टेंट है, हर जगह जी की वैल्यू तो कांस्टेंट ही रहेगी क्योंकि जी की वैल्यू तो चेंज नहीं है। मैंने बताया पूरे यूनिवर्स में जी की वैल्यू सिर्फ जी ही रहेगी। इसमें दिया हुआ है मास तो हाफ है, इधर मैं m की जगह m बाई टू पुट कर देती हूं, और radius twice as that of earth है, रेडियस की जगह ट्वाइस ऑफ रेडियस पुट कर रही हूं। मैंने G M by R square में सिर्फ एम की जगह एम बाई टू और आर की जगह टू आर पुट कर दिया। चलो फिर जी डैश की वैल्यू निकाल लेते हैं, G M by two into four into R square, G M by eight R square. इसको मैं टू दे देती हूँ नाम और इसको मैं वन दे देती हूँ। अब एक काम करते हैं, डिवाइड किधर करें, चलो एक लाइन खींच देती हूँ।
Divide two by one, मतलब G dash by G is equals to G M by eight R square divided by G M by R square. G से जी गया, एम से एम कट गया, आर से आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया, तो G dash by G is equals to eight आ गया। मतलब G dash is equals to क्या, ओ सॉरी वन बाई एट आएगा, ये एट नीचे चला जाएगा ना, ये एट नीचे चला जाएगा तो कितना आ जाएगा वन बाय एट। तो कितना आ गया G dash is equal to G by eight. इसका मतलब जो gravity acceleration due to gravity उस अर्थ पे होगी, वो अर्थ जो प्लैनेट पे होगी वो अर्थ की एट टाइम्स होगी, वन बाय एट टाइम्स होगी। कितनी होगी उस प्लैनेट की acceleration due to gravity one by eight times होगी जो अर्थ पे है। क्लियर है ये बात? जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताओ, ये बात क्लियर है तो आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है? जल्दी बताओ, कोई डाउट है तो बच्चे कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं आपका आंसर करूंगी। जल्दी से ऐसे जोश कम नहीं रखना, जोश बढ़ाना है, टर्म टू फोड़ना है अच्छे से, है ना? ठीक है, चलो अब हमें एक लास्ट चीज जो इस लेक्चर की है वो देखनी है, वो है कि हमारी जो कैपिटल जी है और जो स्मॉल जी है उनके बीच में डिफरेंस क्या क्या है। कैपिटल जी हमारा है यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट और ये जो हमारे पास स्मॉल जी है ये है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, है ना। ये हमारा gravitation यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है और ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। या अगर डेफिनेशन हो तो ये डेफिनेशन आएगा कि फोर्स जो था हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मासेस था और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस का स्क्वायर था। उसकी जगह जो हमारा प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आया जी था, जिसको हमने यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोला था। और जबकि जी हमारा एक्सेलरेशन है जब हमारी जो बॉडी है सिर्फ किसके अंडर है, gravitational force के अंडर है। इसकी वैल्यू 6.7 into ten to the power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर है। इसकी वैल्यू अर्थ पे तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, वाइल Vary with different places. जैसे कि अर्थ के थोड़ी ऊपर जाओगे तो रेडियस चेंज हो जाएगी, तो G M by R square उतना नहीं रहेगा। एंड जो हमारे पास किसी और प्लेनेट में जाएँगे तो हमारा मास और रेडियस ही चेंज हो जाएगी। तो ये कांस्टेंट नहीं है, बट ये जो वैल्यू है constant in entire universe, in entire universe. Universe का मतलब क्या है कि पूरे ब्रह्मांड में किसी भी प्लेनेट पे चले जाओ, जी की वैल्यू यही रहेगी, जबकि ये वेरिएबल है, ये फिक्स वैल्यू नहीं है या फिर नॉट फिक्स्ड है। ठीक है, लास्ट पॉइंट, इसकी यूनिट है newton metre square KG square inverse और इसकी यूनिट है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जो हमारी एक्सेलरेशन की यूनिट होती है। क्लियर है? G capital G small G में डिफरेंस क्लियर है। ठीक है, इसको टॉपिक का नाम दे देते हैं जी वर्सेस जी। डिफरेंस क्लियर है, सारी चीजें क्लियर है। Acceleration due to gravity I hope आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बच्चों यही राइट टाइम है, अगर आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदना है तो 30% ऑफ रिपब्लिक डे की सेल चल रही है, तो आप अभी राइट नाउ खरीद सकते हैं। हमारे पास ये टॉपिक खत्म हो गया है। नेक्स्ट क्लास में हम फ्री फॉल के बारे में पढ़ेंगे और जो इक्वेशन ऑफ मोशन जब कोई भी बॉडी ग्रेविटी के अंदर होती है उसमें होती है, जब ग्रेविटी के अंडर होती है तो क्या इक्वेशंस यूज होती हैं, न्यूटन की, न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन किस तरीके से चेंज होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। So thank you so much for watching this class. I am signing off. Thank you.